हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे बच्चों में यूज़ होने वाले ओरल सस्पेंशन के बारे में। यहाँ पर हम बात करेंगे किस बच्चे को कितनी ANTIBIOTICS मेडिसिन देनी होती है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं डोज कैलकुलेशन के बारे में। यहाँ पर डोज कैलकुलेशन के दो फॉर्मूलाज गिवन हैं। पहला है x milligram per KG per dose, दूसरा है x milligram per KG per day. यहाँ पर पर डोज और पर डे का क्या मतलब होता है? यहाँ पर x की वैल्यू कोई भी न्यूमेरिकल नंबर हो सकती है, जैसे कि एक मिलीग्राम, दो मिलीग्राम, सात मिलीग्राम। इसको हम पीसीएम मतलब कि पैरासीटामोल एग्जांपल से समझते हैं। पीसीएम की जो डोज होती है वो 15 मिलीग्राम पर केजी पर डोज के हिसाब से दी जाती है। अगर देखिए 9 किलोग्राम का कोई बच्चा है तो 1 किलोग्राम के बच्चे को 15 मिलीग्राम, तो 9 किलोग्राम के बच्चे को 15 इंटू नाइन मतलब कि 135 मिलीग्राम, 135 मिलीग्राम पर डोज। 9 किलोग्राम के बच्चे को पर डोज मतलब कि एक डोज में 135 मिलीग्राम पैरासीटामोल दे सकते हैं। यहाँ पर इसके 5 एम एल में 120 मिलीग्राम पैरासीटामोल है। इस 9 किलोग्राम के बच्चे को 135 मिलीग्राम पैरासीटामोल देना होता है, मतलब कि 5 एम एल से थोड़ा ज़्यादा ये मेडिसिन देनी होगी। यहाँ पर पर डोज का मतलब होता है सिंगल डोज में इतनी मेडिसिन देनी होती है, जबकि पर डे, पर डे का मतलब होता है दिन में दो बार या तीन बार उतनी मेडिसिन दे सकते हैं। चलिए इसको समझते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ऑफ्लोक्सासिन ओरल सॉल्यूशन के बारे में। तो ऑफ्लोक्सासिन एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है। ये बच्चों में लंग्स इन्फेक्शन मतलब कि फेफड़ों में इन्फेक्शन या यूटीआई, यूटीआई मतलब कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। अगर देखिए पेशाब की नली में कहीं भी इन्फेक्शन होता है तो इसको हम यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के नाम से जानते हैं। यह इसका यूज़ बच्चों में स्किन इन्फेक्शन में भी किया जाता है। बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में, तो इसको 15 मिलीग्राम पर केजी पर डे इस फॉर्मूला के बेस पर दिया जाता है। अगर बच्चे का वजन 20 किलोग्राम है तो इसको कितना ऑफ्लोक्सासिन देना होगा? तो 15 गुणा बीस इज इक्वल टू तीन सौ मिलीग्राम। तो, तो पूरे दिन में 300 मिलीग्राम ये मेडिसिन देनी होगी। इस 300 मिलीग्राम को आप बीडी मतलब के दिन में दो बार मतलब के 150 मिलीग्राम प्लस 150 मिलीग्राम दो बार में पेशेंट को दे सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सिफेक्सिम ANTIBIOTICS के बारे में। सिफेक्सिम ANTIBIOTICS ये सिफेलोस्पोरिन ANTIBIOTICS क्लास की मेडिसिन होती है।
जो बच्चों में एयर मतलब के कान और नोस इन्फेक्शन में यूज़ की जाती है। इसी के साथ साथ अगर बच्चों में टॉन्सिलाइटिस हो जाता है तब इसका यूज़ कर सकते हैं, और ब्रोंकाइटिस मतलब कि लंग्स में इन्फ्लामेशन, क्योंकि आइटिस मतलब होता है इन्फ्लामेशन। टॉन्सिल्स में अगर इन्फ्लामेशन होता है तो उसको हम टॉन्सिलाइटिस कहते हैं, और ब्रोंकस में इन्फ्लामेशन होता है तो इसको हम ब्रोंकाइटिस के नाम से जानते हैं। तो इन केसेस में सिफेक्सिम का यूज़ किया जाता है। सिफेक्सिम की जो डोज होती है वो 8 मिलीग्राम पर केजी पर डे, इस फॉर्मूला के बेस पर हम पेशेंट को देते हैं और पूरे दिन में ये पेशेंट को बीडी मतलब के दिन में दो बार दे सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सीफोडॉक्सिम के बारे में। ये भी एक ANTIBIOTICS मेडिसिन है और ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे कि एक्यूट ओटाइटिस मीडिया, ओटाइटिस मतलब के कान में इन्फ्लामेशन, तो कान में इन्फ्लामेशन में ये मेडिसिन यूज़ में ली जाती है। बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में, तो इसको 10 मिलीग्राम पर केजी पर डे के हिसाब से पेशेंट को दे सकते हैं। माना किसी बच्चे का वेट 10 किलोग्राम है तो 10 गुणा 10 मतलब कि 100 मिलीग्राम, इस 100 मिलीग्राम को आप दिन में दो बार एज अ बीडी दे सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एजिथ्रोमाइसिन के बारे में। एजिथ्रोमाइसिन ये भी एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है, मतलब कि बैक्टीरिया के इन्फेक्शन को रोकने में इसका यूज़ किया जाता है। अगर बच्चों में थ्रोट मतलब कि गले में इन्फेक्शन या नेसल इन्फेक्शन मतलब कि नाक में इन्फेक्शन हो जाता है तो एजिथ्रोमाइसिन का यूज़ किया जाता है। तो जनरली एजिथ्रोमाइसिन का यूज़ अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में अगर बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो जाता है तो इस केस में एजिथ्रोमाइसिन का यूज़ किया जाता है। एजिथ्रोमाइसिन की डोज कितनी देनी होती है? ये 10 मिलीग्राम पर केजी पर डोज और इसकी सिंगल डोज मतलब कि ओडी पेशेंट को ये देनी होती है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एमोक्सिसिलिन के बारे में। एमोक्सिसिलिन भी एक ANTIBIOTICS मेडिसिन होती है जो कि बैक्टीरिया के इन्फेक्शन को रोकने में इसका यूज़ किया जाता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे कि नाक में इन्फेक्शन या कान में इन्फेक्शन या निमोनिया और ब्रोंकाइटिस के केस में एमोक्सिसिलिन को यूज़ कर सकते हैं। इसकी जो डोज होती है वो 40 मिलीग्राम पर केजी पर डे इसके बेस पर पेशेंट को दे सकते हैं। Okay, thank you.